तो इस वीडियो में हम लोग एक वेबसाइट बनाएंगे HTML का यूज़ करके। वो वेबसाइट होगी frontend roadmap के ऊपर कि फ्रंट एंड सीखते टाइम हम लोग को क्या-क्या सीखना है, आ, जैसे क्या-क्या टेक्नोलॉजीज़ हैं, HTML है, CSS है, जावास्क्रिप्ट है, और भी उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें रहेंगी। तो उसके ऊपर आ, मैंने एक छोटी सी वेबसाइट बनाई है, उसका डिज़ाइन यहाँ पे है। अगर हम लोग स्क्रीन पे आए अपने तो देखेंगे frontend development, ठीक है, और फिर उसमें थोड़ा सा कंटेंट लिखा है, और फिर आ, ये है पूरा वेबसाइट का डिज़ाइन, ठीक। एक PNG है, अगर हम लोग आ, देखें तो ये एक PNG है, frontend roadmap desktop design dot PNG। तो एक इमेज है, इमेज को देख के हम लोग को कन्वर्ट करके एक वेबसाइट में बनाना है, HTML का यूज़ करके एक वेबसाइट बनाना है। तो आ, ये पूरा डिज़ाइन है वेबसाइट का ऊपर से नीचे तक। डेस्कटॉप में हमारी वेबसाइट कुछ ऐसी दिखेगी, और फिर मोबाइल में आ, ये मोबाइल डिज़ाइन है, ठीक। मोबाइल में कुछ ऐसी दिखेगी मोबाइल आ, ये हमारी वेबसाइट। और फिर अगर हम लोग टैबलेट में देखेंगे तो ऐसी दिखेगी हमारी वेबसाइट, ठीक। तो ये तीन डिज़ाइंस हैं। हम लोग को एक ही एक ही कोड लिखना है, ऐसा कोड लिखना है कि तीनों जगह पे एक अच्छे से दिखे, ठीक। तो वो लोग वो हम लोग सीखेंगे कैसे करते हैं, और हम लोग ये बनाते बनाते हम लोग ये भी सीखेंगे कैसे ये लिंक्स लगाते हैं। जैसे कि ये लिंक है, इस पर क्लिक करेगा यूज़र तो कहीं और चला जाएगा। कैसे Bullet Points क्रिएट करते हैं, कैसे नंबरिंग वाले पॉइंट्स क्रिएट करते हैं, ठीक। तो हम लोग ये सब कुछ इस वीडियो में सीखेंगे। और तो अगर आपको लग रहा होगा कि ये वेबसाइट बहुत सुंदर नहीं है, जैसे कि ये है डेस्कटॉप डिज़ाइन ऊपर से नीचे तक, तो क्योंकि हम लोग HTML का केवल यूज़ कर रहे हैं इसलिए बहुत ज़्यादा सुंदर नहीं रहेगी वेबसाइट, लेकिन फिर भी मेरे हिसाब से काफ़ी सुंदर है। अगर आप देखना चाहें तो ये है HTML का यूज़ करके जो वेबसाइट बनी थी, पहली वेबसाइट, ये अभी भी लाइव है। ये ऐसी कुछ दिखती है, यहाँ पे आप जाके देखेंगे तो ये रही वेबसाइट, ठीक। इसमें कुछ भी आप खोल के देख सकते हैं, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और ये एक अमेरिका के कॉर्नेल यूनिवर्सिटी के एक काफ़ी फेमस प्रोफेसर हैं, काफ़ी नॉलेजेबल एक कंप्यूटर साइंस के प्रोफेसर हैं, उनकी वेबसाइट है, यानी कि उनका पोर्टफोलियो है। तो आ, ये उनका पोर्टफोलियो है। और ये एक डार्टमाउथ यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर है, उनका पोर्टफोलियो है। और ये ऐसा नहीं है कि उन्होंने नाइन्टीज़ में बना के छोड़ दिया, इन्होंने अपडेट किया है इसको। ट्वेंटी ट्वेंटी टू में इन्होंने अपडेट किया था, और फिर आ, इन्होंने जनवरी में किया था, फिर जून में भी किया है, यानी कि इस वेबसाइट को लगातार अपडेट कर रहे हैं। आ, मतलब ये इनका एक्चुअल पोर्टफोलियो है जो कि ये लोगों के साथ शेयर भी करते हैं। तो अगर इनकी वेबसाइट ऐसे हो सकती है तो हम लोग की जो ये वेबसाइट है वो भी आ, उससे मेरे हिसाब से तो उससे ज़्यादा ही सुंदर है, क्योंकि हम लोगों ने सुंदर इमेजेस का यूज़ किया है और थोड़ा अच्छे से किया है, तो हम लोग की वेबसाइट थोड़ी अच्छी दिख रही है। और ये आ, ये कहाँ के हैं, ये स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं, उनकी ऐसी वेबसाइट है। तो आ, मैं इन सभी प्रोफेसर्स की वेबसाइट को भी मैं लिंक में दे दूंगा। ये सारे कंप्यूटर साइंस के प्रोफेसर्स हैं और इनकी वेबसाइट ऐसी हैं, तो हम लोग की भी वेबसाइट ऐसी हो सकती हैं। इस मतलब केवल HTML का यूज़ करके वेबसाइट बनाएंगे तो उसको ख़राब नहीं माना जाता, अच्छी होती हैं, ठीक। तो आ, इस सभी इन सभी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप चाहें तो आप भी चेक कर सकते हैं जाके। तो अभी के लिए हम लोग इसको क्लोज़ कर देते हैं आ, और हम लोग अपना webdevelopment वाला फोल्डर ओपन करेंगे। फ्रंट एंड, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा फोल्डर का स्ट्रक्चर चेंज कर दिया है क्योंकि बहुत ज़्यादा वीडियोस हो रही थी, और आप आप लोगों ने जो लास्ट वीडियो लास्ट फोल्डर जहाँ पे भी क्रिएट किया था उधर ही क्रिएट करके आप स्टार्ट कर सकते हैं। तो हमें हम लोग यहाँ पे frontend roadmap नाम से एक फोल्डर क्रिएट कर लेंगे। इसको open with VS Code करेंगे। यहाँ पे हम लोग index dot H T M L file बना लेंगे। अगर आपको जानना है कि index dot H T M L ही क्यों फाइल का नाम रखते हैं जो हमारी मेन फाइल होती है, तो उसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप चाहते हैं तो उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं, लेकिन अभी देखने की ज़रूरत नहीं है। अभी आप ये वीडियो कंटिन्यू करें, मैं लास्ट में आपको याद दिला दूंगा, आप उसको जाके देख सकते हैं कि HTML जो मैं हमारी मेन HTML file होती है उसका नाम index dot H T M L ही क्यों रखते हैं। हम लोग फाइल क्रिएट करेंगे इंडेक्स डॉट नाम HTML नाम से, एक्सक्लेमेशन मार्क दबाएंगे, टैब दबाएंगे, हमारा बॉयलर प्लेट कोड आ जाएगा पूरा। फिर यहाँ पे इसका टाइटल दे देंगे frontend roadmap, ठीक। तो हमारा boiler boiler plate code ready है। अब हम लोग को एक्चुअल कोड लिखना है बॉडी के अंदर, ठीक। तो हम लोग आ, कैसे करेंगे, हम लोग डिज़ाइन देखेंगे, कहाँ पे डिज़ाइन डिज़ाइन देखेंगे फिर कोड करेंगे, डिज़ाइन देखेंगे फिर कोड करेंगे। और अगर हम लोग यहाँ पे डिज़ाइन वाले फोल्डर में जाएं, कहाँ गया डिज़ाइन वाला फोल्डर, ये है। डिज़ाइन वाले फोल्डर में जाएंगे तो web designs frontend roadmap, यहाँ पे एसेट्स है, एसेट यानी कि जो भी इमेजेस यूज़ हुई हैं इस वेबसाइट में। यहाँ पे तीन इमेजेस यूज़ हुई हैं, एक बार फिर से खोल लेते हैं। तो डिज़ाइंस में यहाँ पे तीन इमेजेस यूज़ हुई हैं, ठीक। तो ये सारी तीनों इमेजेस यहाँ पे एसेट्स फोल्डर के अंदर हैं, ठीक। आ, ये तीनों इमेजेस, तो इसको हम लोग सीधा अपने फोल्डर में कॉपी कर लेते हैं, VS Code में ही कॉपी कर लेते हैं क्योंकि हम लोग को ज़रूरत पड़ेगी। तो इसको मैंने कर लिया कॉपी, कॉपी फोल्डर कर देना है। तो ये सारी इमेजेस हमारे इस फोल्डर में आ गई हैं, ठीक। और फिर यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे तो एक content dot T X T नाम से फाइल है, तो अगर इसको हम लोग ओपन करेंगे तो ये नोटपैड में ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी वेबसाइट का कंटेंट था, कंटेंट यानी कि जैसे कि ये फ्रंट एंड डेवलपमेंट है, और फिर ये फ्रंट एंड डेवलपमेंट, फिर पूरा एक जो पूरी लाइन है, कहाँ गया मेरा नोटपैड, कहाँ गया, फिर से ओपन कर लेते हैं। तो ये देखो पूरा कंटेंट मैंने यहाँ पे दे रखा है ताकि हम लोग को पूरा टाइप आउट ना करना पड़े, पूरा लिखना ना पड़े। तो इसको भी हम लोग अपने VS Code में ही डाल लेते हैं ताकि खोलने में आसानी रहेगा। एक्चुअल में ये हम लोग डिप्लॉय नहीं करेंगे, मतलब जब हम लोग नेटलीफाई पे डालेंगे तो हम लोग इसको अपलोड नहीं करेंगे, अभी के लिए हम लोग यहाँ पे डाल देते हैं ताकि साइड में पड़ा रहे तो फिर खोलने में थोड़ा सा आसानी रहेगा। ठीक, यहाँ से कंटेंट हम लोग कॉपी कर सकेंगे। तो हाँ, तो ये कंटेंट हो गया हमारा, ठीक। अब हम लोग को इस फोल्डर की ज़रूरत नहीं है, वैसे चलो खोल के रख लेते हैं, ठीक, क्योंकि मोबाइल और टैब में देखने के लिए भी ज़रूरत पड़ सकती है फ्यूचर में। तो आ, तो हमारा ये है डिज़ाइन, ठीक। हम लोग अब स्टार्ट करते हैं। तो ये जो पहली हेडिंग है, देखने में लग रही है कि एक हेडिंग है, तो हम लोगों ने लास्ट वीडियो में देखा था एच वन एच टू, तो यहाँ पे एच वन यूज़ करेंगे क्योंकि ये मेन हेडिंग है फर्स्ट। तो हमारे एक जो भी पेज होता है उसमें एक एच वन होना ज़रूरी होता है, ताकि पता चले इस पेज में कोई मेन कंटेंट है जिसकी हेडिंग ये है, ठीक, कोई कंटेंट है जिसकी मेन हेडिंग ये है। तो यहाँ पे हम लोग हम लोग को लिखना है फ्रंट एंड डेवलपमेंट, तो लिखेंगे नहीं हम लोग, यहाँ से सीधा कॉपी कर लेंगे, ठीक। स्पेलिंग मिस्टेक हो सकती है, सीधा कॉपी करके डाल दिया। अब इसको हम लोग ओपन विथ लाइव सर्वर कर लेते हैं, अब टाइम आ गया है, ठीक, क्योंकि थोड़ा सा हम लोगों ने लिख दिया है तो हमारा ये खुल के आ गया, ठीक। और फिर उसके नीचे अगर हम लोग देखेंगे तो एक लाइन है, तो अब इस लाइन को कैसे ड्रॉ करें हम लोग, तो हम लोग आ, एक काम तो ये कर सकता हूँ मैं कि अभी आपको बता दूँ कि ये वाला टैग यूज़ करो और वो लाइन आ जाएगी, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा। आप लोग खुद से ट्राई करें, गूगल पे सर्च करें how to draw horizontal line on using H T M L, how to draw horizontal line using H T M L. अभी इस वीडियो को पॉज करें और सर्च कर सर्च करके उसमें करके देखें, ड्रॉ करके देखें होता है कि नहीं। तो मैं वेट करूंगा आपका, आप कर लीजिए, फिर वीडियो को स्टार्ट करिए, फिर मैं आपको दिखाता हूं कैसे करते हैं, ठीक।
चलो चलो हो गया होगा अभी। तो मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको जब आप जब भी कोई डिज़ाइन डेवलप करें और कोई भी नई चीज़ आए तो आपको सर्च करना आना चाहिए, क्योंकि मैं हर एक चीज़ नहीं बता दूंगा। HTML बहुत बड़ा है, ठीक। HTML, CSS, JavaScript बहुत बड़ी है, उसमें से केवल मैं एसेंशियल चीज़ बताऊंगा, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है बस वही बताऊंगा, हर एक चीज़ नहीं बताऊंगा। तो आपको खुद की हैबिट डेवलप करना है कि गूगल पे कैसे सर्च करते हैं। तो जैसे अभी यहाँ पे हम लोगों ने इनकाउंटर किया horizontal लाइन, तो हम लोग यहाँ पे सर्च करेंगे how to draw, how to draw horizontal line, horizontal line in HTML। इतना ही सर्च किया और ऑटोमेटिक सजेशन आ गया। ये क्लिक किया, देखो डब्ल्यू थ्री स्कूल्स का रिजल्ट जो आएगा वो सबसे अच्छा होता है, सबसे शॉर्ट और टू द पॉइंट होता है। यहाँ पे आ गया H R tag, use H R tag, तो मैं यहीं से कॉपी कर लूँगा, ठीक। यहीं से कॉपी कर लिया मैंने, मुझे लग रहा है, मतलब देख के लग रहा है कि hr tag, देखो थोड़ा सा पढ़ भी सकते हो, लेकिन मैं कॉपी करके सीधा पेस्ट कर देता हूँ, मैं पढ़ूंगा भी नहीं क्या है, ठीक। तो चल के देखते हैं हमारा जो आउटपुट है उसमें क्या है। ये देखो horizontal लाइन क्रिएट हो गई, बस केवल hr tag डालना था। इसको मैं अगर हटाता हूँ तो ये हट जाएगी, अगर लेके आता हूँ तो आ जाएगी। तो horizontal लाइन लाने के लिए हम लोग को hr tag use करना होता है, ठीक। तो अगर केवल HTML का यूज़ करके करना है, जब CSS में जाएंगे तो हम लोग बहुत तरीके होते हैं जिससे हम लोग एक horizontal लाइन बना सकते हैं, hr tag use करने की ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे आपको सर्च करना है, ठीक। आ, कैसे कि कैसे एक horizontal लाइन क्रिएट करें। अगर आपके मन में हॉरिजॉन्टल वर्ड नहीं आ रहा है तो how to draw D R A W line in HTML, तो उसके बाद how to draw line, तो भी ये horizontal tag वाला आ गया रिजल्ट, ठीक। तो आपको बस केवल सर्च करना है, कुछ भी सर्च करना है जो भी आपके मन में आता है वो सर्च करना है। जैसे कि अगर आपके पास कोई आपसे सीनियर होता तो आप उससे पूछ सकते थे कि horizontal लाइन कैसे ड्रॉ करें या लाइन कैसे ड्रॉ करें HTML में, वो आपको बताएगा। इस केस में आपका जो सीनियर है वो गूगल है, गूगल को सब कुछ पता है, बस आपको गूगल पे टाइप करके सर्च करना है और वो रिजल्ट आ जाएगा। तो हमारा हो गया इतना, ठीक। तो अगर हम लोग एक चीज़ नोटिस करें तो हम ये जो डिज़ाइन में फॉन्ट है वो कुछ अलग है और हम लोग का फॉन्ट थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक। तो ये मैं अभी खुद ही बता देता हूँ क्योंकि इसमें थोड़ा सा CSS मैंने यूज़ किया है, ठीक। तो इसका जो बाय डिफ़ॉल्ट फैमिली होती है, जो HTML की जो बाय डिफ़ॉल्ट font family होती है वो होती है सेरिफ, ठीक। तो मैं याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन हम लोग इसको चेंज करके कर देंगे। स्टाइल हमें लिखना है, font family लिखना है, इसको कर देना sans sans-serif, ठीक। मैंने ये अभी देखो मैंने सैंस टाइप किया, फिर सजेशन नहीं आ रहा था, तो कंट्रोल स्पेस दबा दोगे तो सजेशन आ जाता है नीचे, ठीक। कंट्रोल स्पेस से सजेशन आता है। तो ये sans-serif मैंने कर दिया तो मेरा फॉन्ट वैसे दिखने लगा जैसे यहाँ पे था, ठीक। तो यहाँ पे तुम्हें याद नहीं करना कि इसको कैसे लिखेंगे, कैसे क्या करेंगे, स्टाइल इज इक्वल टू कहाँ पे कॉलन लगाना है, कहाँ पे सेमी कॉलन लगाना है, कहाँ पे डबल कोट्स लगाना है, ये सब कुछ नहीं याद करना तुम्हें। तो बस जैसे मैं वीडियो में लिख रहा हूँ ऐसा लिख दो। आगे जब हम लोग सी एस एस सीखेंगे तो ये सब अपने आप याद हो जाएगा, इतनी बार यूज़ कर लेंगे हम लोग। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो फैमिली होती है वो होती है सेरिफ। तो अगर मैं इसको सेरिफ कर दूँ तो हम लोग का ऐसा हो जाएगा। तो इसमें क्या होता है, इसमें थोड़ा सा जैसे पूंछ टाइप में निकली होती है, ऐसी डंडी ऐसे ऐसे थोड़ा थोड़ा निकला होता है, ठीक। अगर जो sans-serif होता है उसमें कुछ नहीं होता है, एकदम से एकदम से एंड हो जाता है तुरंत, मतलब वो सब जो भी पूंछ टाइप में निकला था ना वो सब खत्म हो जाता है। तो ये हो गया हमारा फॉन्ट उस तरह से दिखने लगा जैसे यहाँ पे था, ठीक। तो इतना तो बन गया। अब नेक्स्ट हम हम लोग को बनाना है, तो नेक्स्ट बहुत सारा कंटेंट है इसमें और इसमें लिंक्स भी हैं। तो पहले हम लोग कंटेंट सारा लिख लेते हैं, ठीक। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टल रूल इसको बोल सकते हैं या हॉरिजॉन्टल hr tag बोल दो, सबसे सही है। हॉरिजॉन्टल रूल भी बहुत लोग बोलते हैं। तो यहाँ पे नेक्स्ट जो है वो पैराग्राफ टैग टाइप टाइप का लग रहा है, जो कि हम लोगों ने paragraph type tag next last video में देखा था, ठीक। तो यहाँ पे हम लोग डालेंगे पी और फिर यहाँ पे पूरा कंटेंट कॉपी कर देंगे। यहाँ पे हम लोग को कंटेंट मिल जाएगा, ये वाला ये वाला पूरा लंबा सा कंटेंट है, इतना ही कंटेंट है, नहीं नहीं काफ़ी लंबा है। तो ये मैंने पूरा कॉपी कर लिया, यहाँ पे आके पेस्ट कर दिया, ठीक। तो यहाँ पे पेस्ट कर दिया मैंने। अब ये बहुत लंबा सा जा रहा है, ठीक। तो ये लंबा है, इसको हम लोग चाहें तो मल्टीपल लाइंस में कर सकते हैं। यहाँ से ऐसे आ, मैंने मल्टीपल लाइन में कर दिया ताकि थोड़ा सा स्क्रॉल ना करना पड़े। ये अभी भी थोड़ा सा स्क्रॉल करना पड़ रहा है, तो यहाँ से कर लेते हैं, इधर से कहीं से यहाँ से, ठीक। तो ये आ, अभी ज़्यादा स्क्रॉल नहीं करना पड़ रहा है, थोड़ा सा स्क्रॉल कर रहे हैं फिर आ जा रहा है। तो हम लोगों ने वहाँ पे तो मल्टीपल लाइंस पे किया, लेकिन इधर नहीं आता है वो, जो भी न्यू लाइन करते हैं इधर नहीं दिखता है। तो हम लोग का इतना तो दिख रहा है। यहाँ पे जो फ्रंट एंड डेवलपमेंट है ये थोड़ा बोल्ड है, तो बोल्ड कैसे बनाते हैं चीज़ों को, तो वो भी सर्च करो, गूगल पे सर्च करो। मैं वीडियो पॉज कर रहा हूँ, खुद सर्च करके देखो और बना दो इसको बोल्ड। जो मैंने इतना सेलेक्ट किया ना, इसको बोल्ड बना दो। तो कैसे करेंगे, मैं वेट कर रहा हूँ ताकि आप लोग कर लें, ठीक। तो मैं सर्च करता हूँ अब अब पॉज करके वीडियो कर लिया होगा। अब मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ how to make text bold in HTML, ठीक। तो मैं ये सर्च करना है टेक्स्ट को कैसे बोल्ड करें HTML में, ठीक। तो यूज आइदर बोल्ड टैग और स्ट्रॉन्ग टैग, इधर आ रहा है। तो हमें डब्ल्यू थ्री स्कूल्स पे चले जाना है और सब नहीं यूज़ करना, देखना है। डब्ल्यू थ्री स्कूल्स पे चले जाओ, ठीक। ये bold tag, bold tag use करके इसको बोल्ड बना देते हैं, ठीक। तो हम लोग को बोल्ड टैग यूज़ करना है, तो इधर लिखो बोल्ड और इसका जो एंड है, क्लोजिंग टैग है, इसको इधर लिख दो। तो जो भी इसके अंदर रहेगा, ये बोल्ड का स्टार्ट है, ये एंड है। अगर मैं यहाँ पे कर्सर रख रहा हूँ तो ये भी हल्का हाईलाइट हो जा रहा है। अगर मैं यहाँ पे रखूँगा तो इसका ओपनिंग हाईलाइट हो जाएगा। इससे पता चलता है ये बोल्ड टैग यहाँ से यहाँ तक फैला हुआ है, मतलब उसके अंदर कंटेंट जो है ये है, ठीक। तो ये हो गया हमारा बोल्ड इतना। तो हम लोगों ने सीख लिया कैसे बोल्ड करते हैं। तो अगर नेक्स्ट कहीं अगर इटैलिक है टेक्स्ट, इटैलिक मतलब तिरछा तिरछा जो टेक्स्ट होता है, जैसे यहाँ पे है, तो यहाँ पे आपको खुद ही सर्च करके करना है, ठीक। और फिर आगे देखो, ये है लिंक, ये ऐसा लिंक है जो कि किसी यूआरएल पे लेके जा रहा है, ठीक। तो इसका आ, ये लिंक हम लोग कैसे क्रिएट करें, अब इसमें हम लोग को पता भी नहीं है क्या लिंक देना है, तो कोई भी लिंक दे दो, ठीक, चलेगा। आ, लेकिन पहले देखो कि लिंक कैसे देते हैं। तो लिंक देने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, सर्च करो, गूगल पे सर्च करो, ठीक। मैं नहीं सर्च करूँगा अभी, अभी वीडियो तुरंत पॉज करो और सर्च करके तुम लिंक क्रिएट करके दिखाओ मुझे, ठीक। वीडियो पॉज करो और सर्च करके लिंक क्रिएट करो एक, और उसमें क्या लिंक देना है, विकिपीडिया का लिंक उठा लो कोई, मैं लिंक बता देता हूँ क्या देना है। आ, इस चीज़ को ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस, ठीक, सर्च कर लो विकिपीडिया वी आई के आई, तो मैं ये वाली लिंक दे देनी है, ठीक। इसको भी मैं यहाँ पे कंटेंट में डाल दूंगा, इधर मैं डाल देता हूँ ताकि तुम्हें गूगल पे सर्च ना करना पड़े, लेकिन चाहो तो सर्च करके भी लिंक दे सकते हो। तो तुम्हें अभी क्या करना है, अभी तुम्हारा टास्क है, वीडियो को पॉज करो, जो इतना टेक्स्ट है ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस, इसको तुम्हें हाइपर लिंक बनाना है, मतलब इस पर अगर यूज़र कोई क्लिक करे तो इस वाले पेज पे चला जाए, ठीक। तो वीडियो पॉज करके देखो कैसे करते हैं, ठीक। तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि आप लोगों ने कर लिया होगा, ठीक। तो अभी मैं करके दिखाता हूँ कैसे करते हैं। अगर आपको मान लो सही रिजल्ट ना मिला हो, अगर आपने नहीं आप नहीं कर पाए तो गूगल खोलो, सर्च करो how to create link in HTML, ठीक, how to create link in HTML। तो देखो डब्ल्यू थ्री स्कूल्स का रिजल्ट आ गया। अभी बारिश हो रही है तो हो सकता है थोड़ा सा सो रहा है, अगर आ, आ रहा है तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। ये मैंने खोल लिया HTML links, ठीक। तो देखो ये एंकर tag यूज़ करते हैं, इसको बोलते हैं एंकर tag. यहाँ कहीं लिखा होगा, ठीक, आ, लिखा है कि नहीं लिखा है, ए tag बोल लो, कुछ भी बोल लो, ठीक। HTML links और hyperlinks can be created, हाँ, can be clicked, ठीक है। तो ये जो भी है, तो तुम्हें बहुत ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं, वैसे पढ़ना अच्छी बात है, तुम इसको डिटेल में पढ़ो, लेकिन पहले इसको कॉपी कर लो, ठीक। कॉपी करके आओ, अपने में पेस्ट कर दो यहाँ पे। अच्छा, अब इधर किधर कहाँ पे पेस्ट करें, उसके पहले थोड़ा सा समझ लेते हैं इधर ही, ठीक। यहाँ पे ट्राई योर सेल्फ का वो होता है, ट्राई योर सेल्फ का बटन होता है, यहाँ पे आप खुद ही ट्राई कर सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे एच रेफ में ये दिया है W W W H T T P S W W W dot W three schools dot com. तो ये क्या करेगा, एक लिंक क्रिएट कर देगा, और लिंक का जो टेक्स्ट हम लोग को दिखेगा वो ये दिखता है जो यहाँ पे डाला होता है, क्लोजिंग, ये क्लोजिंग एंकर tag है, और ये यहाँ पे ओपन हुआ है, ये पूरा ओपनिंग है, ठीक। तो उसके बीच में जो टेक्स्ट डालते हैं वो हम लोग को दिखता है। तो हम लोग इतना पूरा कॉपी कर लेते हैं, यहाँ से यहाँ तक कॉपी कर लेते हैं और हम लोग अपने कोड में पेस्ट कर देते हैं। हम लोग को यहाँ डालना है तो लगभग यहीं पे पेस्ट कर देते हैं, ठीक। फिर से ये न्यू लाइन में चला गया है, तो फिर से मैं एंटर दबा के इसको इधर ला सकता हूँ, या तो मैं चाहूँ इधर एंटर दबा दूँ, इधर आ जाए, ताकि हम लोग को बार बार स्क्रॉल ना करना पड़े। तो हम लोग चाहें तो बार बार ऐसे एंटर करके न्यू लाइन में ला सकते हैं ताकि हम लोग को दिखे, लेकिन उसके लिए एक्सटेंशन है, उसका नाम है Prettier, P R E double T I E R. ये एक्सटेंशन पे जाओ, इंस्टॉल क्लिक करो, ये एक्सटेंशन इंस्टॉल हो गया, ठीक। और फिर राइट क्लिक करो, फॉर्मेट डॉक्यूमेंट करो, ठीक। फॉर्मेट डॉक्यूमेंट किया, ये ऑटोमेटिक फॉर्मेट हो गया। हो सकता है आपसे पूछे, ये पूछेगा, अब जब राइट क्लिक करोगे ना तो ये पूछेगा कॉन्फ़िगर डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटर, तो आपको डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटर ये प्रिटियर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक। तो यहाँ पे फॉर्मेट डॉक्यूमेंट विथ करेंगे अगर, तो भी ये दोनों का ऑप्शन आएगा, ठीक। और वहाँ पे नीचे आएगा कॉन्फ़िगर योर डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटर, तो उस पर क्लिक करके डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटर प्रिटियर को बना देना है। और फिर उसके बाद जब आप लोग फॉर्मेट करेंगे फॉर्मेट डॉक्यूमेंट, जैसे कि अभी मैं इसको बहुत लंबी सी लाइन बना देता हूँ, ये यहाँ पे कर देता हूँ, लंबी लाइन हो गई, इधर स्क्रॉल करके आ रहा है, मैं राइट क्लिक करूँगा, फॉर्मेट डॉक्यूमेंट करूँगा, ये ऑटोमेटिक उतना ये न्यू लाइन में कर देगा, ठीक। और फिर मैं चाहूँ तो शॉर्टकट भी यूज़ कर लूँ, shift alt F, automatic format हो जाता है। तो ये प्रिटियर बहुत अच्छा एक्सटेंशन है, इसमें हम लोग चाहें तो सेटिंग भी कर सकते हैं, ऑटोमेटिक हम लोग जैसे ही सेव करेंगे वो फॉर्मेट हो जाएगा, लेकिन मैं अभी के लिए वो नहीं करूँगा। मैं ये शॉर्टकट शिफ्ट अल्ट एफ ये वाला शॉर्टकट यूज़ करूँगा, shift alt F format document के लिए, ठीक। तो ये हम लोग का इतना बन गया। अभी हम लोग आके देखेंगे तो क्या दिख रहा है, visit W three schools dot com. हम लोग को ये नहीं करना है, हम लोग को यहाँ पे visit W three schools dot com की जगह पे हम लोग को करना है ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस, ठीक, क्योंकि हमारे डिज़ाइन में यही लिखा है, हमारे डिज़ाइन में यही दिया गया है। ये ये हमारी डिज़ाइन, ये ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस को एक हाइपर लिंक बनाया गया है, ठीक। तो अब हम लोग आके देखेंगे तो एक बार आ, मेरा ये सर्वर स्टॉप हो गया था, मुझे फिर से स्टार्ट करना पड़ेगा। हाँ, तो ये आ गया ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस। लेकिन अगर यहाँ पे हम लोग क्लिक करेंगे तो ये W three schools dot com पे ले जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो लिंक दिया गया है वो डब्ल्यू थ्री स्कूल्स का लिंक दिया गया है, ठीक। तो इसको हम लोग हटा के हम लोग विकीपीडिया का लिंक देंगे, ये वाला ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस कॉपी करके यहाँ से पेस्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया। अब मैं अगर रिलोड करता हूँ तो ये देखो मुझे इसमें लेके जा रहा है। अब आ, अब ये क्या हुआ कि हम लोग जिस पेज पे थे उसी पेज पे ये रिलोड हो गया, यानी कि अगर हम लोग चाहें तो इसको नेक्स्ट टैब में भी ओपन करवा सकते हैं। ये हमारी वेबसाइट ऐसे ही खुली रहेगी, इस पर क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट टैब में, मतलब इधर आके खुल जाएगा, एक न्यू टैब क्रिएट हो जाएगा ऑटोमेटिक। तो वो करने के लिए हम लोग को एंकर टैग में एक एक एट्रीब्यूट देना होता है, टारगेट, ठीक। टारगेट की वैल्यू हो सकती है ब्लैंक, अंडरस्कोर ब्लैंक। तो ये अंडरस्कोर ब्लैंक अगर डाल देंगे तो क्या होगा, यहाँ पे अगर क्लिक करेंगे तो न्यू टैब में खुलेगा आके। तो हम लोग को ये डालना है, ठीक। अब यहाँ डिज़ाइन में तो मेंशन नहीं है कि न्यू टैब में खोलना है, तो ये हम लोग अपने मन से कर रहे हैं, समझ लो, ठीक, सीखने के लिए कि कैसे न्यू टैब में खुलवाएंगे, कैसे सेम टैब में। अगर सेम टैब में खुलवाना है तो इसको हटा देना है, अगर न्यू टैब में खुलवाना है तो टारगेट ब्लैंक दे देना है। उसको हटा दिया, अब सेम टैब में खुल रहा है। अब आ, मैं उसको लगा देता हूँ तो न्यू टैब में खुलेगा। तो डिज़ाइन में इसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन हम लोग खुद से ही क्रिएट कर रहे हैं। तो ये हो गया। अब फिर ये जो दो तीन डिज़ाइन है, डिज़ाइन नहीं, ये जो तीनों लिंक्स हैं ये आपको खुद से करना है, ये मैं नहीं करूँगा, ठीक। उसका मैं लिंक यहाँ पे प्रोवाइड कर दूंगा इधर नीचे HTML का, ठीक, मैं ये वीडियो फास्ट फॉरवर्ड कर दूंगा यहाँ पे। तो मैंने फास्ट फॉरवर्ड करके इन सब में मैंने लिंक लगा दिया है, ये आप लोग करना खुद से, ठीक। और इसमें चाहो तो target is equal to blank दे सकते हो, मैंने नहीं दिया है, चलो मैं भी दे देता हूँ यहाँ पे target is equal to blank. अब ये मैंने कैसे किया, मल्टीपल कर्सर्स कैसे करके मैंने कर दिया, तो मैं बताता हूँ एक मिनट। तो मैंने पहले तो कॉपी कर लिया, ठीक, विंडोज़ भी करके देख लूँगा क्या क्या कॉपीड है, ये कॉपीड है। विंडोज़ भी करने से हम लोग का जो लास्ट कॉपीड है वो आता है, ठीक। तो यहाँ पे आ, मैं अल्ट के साथ, अगर मैं अल्ट प्रेस करके रखूँ, ठीक, अल्ट के साथ मैं अगर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ये सारा आ जाएगा, ठीक। मतलब अल्ट के साथ मैंने क्लिक किया तो ये मल्टीपल कर्सर्स आ जाएंगे, ठीक। देखो मैंने अल्ट अल्ट प्रेस करके रखा है, ये देखो क्लिक किया यहाँ पे कर्सर से, यहाँ पे क्लिक किया, ये मल्टीपल कर्सर्स बन गए। अगर तुम्हें एक बनाना है तो एस्केप बटन दबा दो, ई एस सी वाली जो बटन होती है, ठीक, एक फिर से बन जाएगा। फिर से मल्टीपल बनाना है तो अल्ट के साथ क्लिक करो, बन जाएगा, ठीक। ये तुम्हें याद करने की ज़रूरत नहीं है, कमेंट में पूछ लेना, मैं बता दूंगा, ठीक। नहीं तो आ, एक दो बार वीडियो देख लेना बैक करके, फिर से याद हो जाएगा। अल्ट के साथ क्लिक करोगे मल्टीपल कर्सर बन जाएंगे, ठीक। फिर मैंने एक स्पेस क्रिएट कर लिया इधर, फिर यहाँ पे मैं कंट्रोल भी कर दूंगा, तो target is equal to blank paste हो गया यहाँ पे। तो अब किसी को भी मैं क्लिक करूँगा न्यू टैब में खुलेगा सारा, ये देखो, ये देखो। तो हम लोगों ने लिंक क्रिएट कर लिया, तो हम लोग का इतना वाला इतना पार्ट हो गया है, ठीक। अब अगर आप लोग देखेंगे तो डिज़ाइन में इसका कलर तो वॉयलेट है कुछ, ठीक, लेकिन इन इन सब का कलर ब्लू है, तो ऐसा क्यों होता है उसको भी देख लेते हैं। इन इसमें तो सबका वॉयलेट हो गया है, तो ऐसा क्यों है? इसको एक बार इनकॉग्निटो टैब में खोल लेते हैं। इनकॉग्निटो कैसे खुलेगा? कंट्रोल शिफ्ट एन से, ठीक। कंट्रोल शिफ्ट एन करेंगे तो क्रोम में इनकॉग्निटो टैब खुल जाता है। यहाँ पे अगर मैं लिंक पेस्ट करूँ तो देखो सारा ग्रीन है, इधर आके देखेंगे तो सारा ब्लू, ग्रीन बोल रहा हूँ, सारा ब्लू है, इधर आके देखेंगे तो सारा वॉयलेट है। तो ऐसा क्यों है? तो क्या होता है, जो हम लोग अपने ब्राउज़र में कोई भी लिंक ओपन कर लेते हैं, जैसे अभी मैंने यहाँ पे इसको ओपन कर लिया तो ये वॉयलेट हो जाएगा। अगर मैं इसको आके रिलोड करूँगा, इनकॉग्निटो में हो ही नहीं रहा, क्योंकि इनकॉग्निटो में हिस्ट्री नहीं बनती है। अगर हम लोग हिस्ट्री देखेंगे तो हिस्ट्री नहीं रहेगी यहाँ पे, और यहाँ पे हिस्ट्री हिस्ट्री का ऑप्शन भी नहीं आएगा, तो इनकॉग्निटो में तो नहीं होगा, मुझे लगा था हो जाएगा। तो दूसरा ही स्पेस खोल लेते हैं कोई, गेस्ट वाला खोल लें, इसको क्लोज करो, यहाँ पे गेस्ट मोड खोल लेते हैं, इस पर एंटर करेंगे, इस लिंक पे जाएंगे, फिर पीछे आएंगे, इसमें भी नहीं हो रहा है, अजीब दुविधा है, एक चीज़ दिखाने लगी वो भी नहीं हुआ, ठीक, तो उधर भी नहीं हुआ, तो फिर हम लोग का जो एक्चुअल वो है यूज़र उसी में होगा। यहाँ तो हो जाएगा पक्का है, नहीं होगा तो मैं छोड़ दूंगा डेवलपमेंट। इधर ऑलरेडी ग्रे है क्योंकि ऑलरेडी मैंने खोल रखा था, तो मैं क्या करूं, ग्रे नहीं है वॉलेट है, हिस्ट्री डिलीट करूं, देखता हूँ, control H, clear all browsing data, all time clear data, okay got it. तो ये देखो हो गया, क्योंकि मैंने अपना सारा हिस्ट्री डिलीट कर दिया तो इस वेबसाइट को नहीं पता है कि मैं उस लिंक पे गया था ऑलरेडी, ठीक। तो ये तो ये यहाँ पे अभी सारा ब्लू है, जैसे हमारे डिज़ाइन में ब्लू था, कहाँ गया, ये ब्लू है। अगर मैं इसको एक बार खोल देता हूँ तो ये वॉलेट हो जाएगा क्योंकि हमारे हिस्ट्री में आ चुका है, मैंने इसको एक बार खोल लिया है। तो जो भी लिंक विजिटेड हो जाती है, विजिटेड यानी कि मैंने विजिट कर लिया उस पर, तो वो उसका कलर पर्पल या वॉलेट जो भी बोलो, मुझे समझ नहीं आ रहा कौन सा कलर है, उस कलर का हो जाता है। इसको भी मैं खोल लूँगा तो ये भी हो जाएगा, ठीक। और, और अगर आप लोग नोटिस करेंगे तो क्लिक करते टाइम, अगर मैं इसको क्लिक करके रखा हूँ तो इसका कलर रेड है। ये भी मैंने अभी बहुत जल्दी ही नोटिस किया है, पहले मुझे भी पता नहीं था। तो क्लिक करते टाइम ये रेड होता है, अगर क्लिक कर देते हैं और उस लिंक पे पहुंच जाता है तो आ, इसका कलर वॉयलेट हो जाता है, नहीं तो ब्लू रहता है इसका कलर, ठीक। तो ये बात समझ आ गई कि यहाँ पे आ, कलर क्यों ब्लू है, क्योंकि इसको विजिट कर लिया होगा मैंने, ठीक। तो इतना पार्ट तो बन गया, ठीक। अब आगे का बनाना है हमें, तो आगे क्या है, हमारी एक इमेज है, तो हम लोग चलो इमेज लगा देते हैं। लास्ट वीडियो में हम लोग हम लोगों ने सीखा था कि इमेज कैसे लगाते हैं, तो इमेज लगा देते हैं। चल के इसको क्लोज कर दो। तो इमेज लगाने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे इमेज टैग, ये क्या लिख दिया, ठीक। सोर्स में हम लोग उसका यूआरएल डालेंगे जहाँ पे भी हमारी इमेज है। तो हमारी इमेज है इमेजेस में, तो हम लोग कर कर सकते हैं स्लैश इमेजेस, ठीक। और फिर ये वाली इमेज है H T M L C S S JavaScript, ये वाली इमेज है, ये मैंने लगा दी। तो आ तो गई, लेकिन बहुत बड़ी है इमेज। और चलो यहाँ पे अल्ट टैग भी दे देते हैं अभी, तो यही कॉपी कर लो और यही डाल दो।
ये हमारी इमेज बन गई। लेकिन इमेज बहुत बड़ी है, लास्ट टाइम की तरह जैसे हम लोगों ने लास्ट वीडियो में देखा था बहुत बड़ी इमेज आ रही थी। तो उसको कंट्रोल करने के लिए हम लोग विड्थ दे देते हैं। विड्थ ऐसे नहीं देंगे, स्टाइल करके देंगे। Style width is equal to hundred percent and max width is equal to six hundred pixel. और इससे क्या होगा, हम लोग का uh, जो हम लोगों ने ये दिया है मैक्स विड्थ, अभी मैंने क्या किया, शिफ्ट अल्ट एफ, अभी देखो ये लंबी सी लाइन में जा रहा था, मैंने किया शिफ्ट अल्ट एफ और ये फॉर्मेट होके अच्छे से आ गया, एक ही लाइन, मतलब एक ही बार में मुझे दिख रहा है सारा कंटेंट। तो ये जो हम लोगों ने लिखा है ये क्या कर रहा है, ये थोड़ा सा सी एस एस है, तो अभी बहुत ज़्यादा समझने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना लिख दो, बस ये समझ लो मैक्स विड्थ यानी कि इसकी विड्थ 600 पिक्सल से बड़ी नहीं होनी चाहिए। बाय डिफ़ॉल्ट इसकी विड्थ कितनी आ रही थी, उतनी आ रही थी जिस जितनी उसकी एक्चुअल में विड्थ है, यानी कि उसका रेजोल्यूशन जितना है। तो अगर हम लोग खोल के देखें इसको, यहाँ पे कहाँ गया इस इमेज को, ठीक, तो उसका रेजोल्यूशन यहाँ पे दिखा रहा है 1900 बाई 1080। तो इसकी by default height and width इतनी है, लेकिन हम लोगों ने इसकी विड्थ को कर दिया 920 से घटा के 600। तो इसकी विड्थ अगर हम लोग राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट करेंगे तो अब अगर इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कोने में, इधर कोने में अभी देखना उसकी विड्थ बन के आएगी 600 और हाइट ऑटोमेटिकली छोटी हो गई है। तो हम लोग एक बार में हाइट या विड्थ, एक बार में विड्थ ही देते हैं, नॉर्मली हाइट नहीं देना चाहिए। तो यहाँ पे भी हम लोग देख सकते हैं वो हाइट ऑटोमेटिकली उसकी घट जाएगी, उसी के एस्पेक्ट रेशियो में अपने आप श्रिंक हो जाती है। अगर हाइट भी दे देंगे तो हमारी इमेज ऐसे लंबी हो जाएगी। अभी मैं दिखा देता हूँ, देखे यहाँ पे अगर हाइट अगर हम लोग दे दें, हाइट दे देते हैं 500 पिक्सल, तो लंबी सी हो जाएगी, ये स्ट्रेच हो जाएगी इमेज। तो हम लोग को हाइट नहीं देनी है, हम लोग को केवल विड्थ देनी है, ठीक। विड्थ और मैक्स विड्थ इसलिए दे दिया है कि हमारी पूरी स्क्रीन ना कवर हो जाए। अगर मैक्स विड्थ हटा देंगे तो इसकी विड्थ हंड्रेड परसेंट तो हो जाएगी, लेकिन अब बहुत बड़ी हो गई है, अब बहुत बड़ी तो हमें चाहिए नहीं, हमारे डिज़ाइन में इतनी बड़ी है, तो हम लोग इसको मैक्स विड्थ दे देंगे। और अगर हंड्रेड परसेंट दे भी देंगे तो हम लोग का, हम लोग की पूरी साइट में इमेज ही इमेज हो जाएगी, कंटेंट रहेगा ही नहीं, एक बार में दूसरा कंटेंट नीचे वाला दिखेगा ही नहीं। तो इसीलिए हम लोग इसकी मैक्स विड्थ सेट कर देते हैं ताकि उससे बड़ा ना हो ये। तो ये मैक्स विड्थ सेट कर दिया और फिर हंड्रेड परसेंट दे दिया, यानी कि अगर छोटा अगर करेंगे तो हम लोग की डिवाइस की विड्थ जब छः हंड्रेड से कम हो जाएगी, सिक्स हंड्रेड से अभी देखो कम हो गई, तो फिर ये इसके हंड्रेड परसेंट रहेगा। तो बहुत ज़्यादा बड़ा भी नहीं लग रहा है, ठीक लग रहा है। जैसे कि अगर हम लोग मोबाइल डिज़ाइन में चले जाएं तो देखो यहाँ पे इसकी विड्थ हंड्रेड परसेंट है और ये ख़राब भी नहीं लग रहा है, इधर से इधर तक पूरा किनारे से किनारे तक पूरा कवर होके आ रहा है। तो इसीलिए हम लोगों ने हंड्रेड परसेंट विड्थ दे दी ताकि मोबाइल में ऑटोमेटिकली ये एडजस्ट कर लेगा अपनी विड्थ। ठीक, तो आ, ये हो गया, ये वाली इमेज आ गई। हम लोग अगर अपने डिज़ाइन में देखें तो लगभग इतना डिज़ाइन हो गया यहाँ तक। अब अगर आगे बढ़ेंगे तो ये है कुछ Bullet Points. देखो एक दो तीन Bullet Points हैं, फिर उसके अंदर भी वन टू थ्री करके पॉइंट्स हैं। तो ये है आपका काम, आप ये खुद करेंगे, ठीक। और फिर इसमें italic टेक्स्ट है, ये भी खुद करेंगे। तो अभी वीडियो पॉज कर दीजिए और खुद करिए, खुद ट्राई करिए, गूगल पे सर्च करिए, हाँ, करने की कोशिश करिए, सर्च करिए how to create bullet points in in H T M L, result आएगा। डब्ल्यू थ्री स्कूल्स पे जाइए, जो भी रिजल्ट आएगा उसको कॉपी पेस्ट करके काम करवाइए, जो भी है ऐसा। तो आगे का काम आप करिए, तब तब तक के लिए वीडियो पॉज करके हाँ मैं वेट कर रहा हूँ आपका, ठीक। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने बना लिया होगा। अगर बन गया है तो थोड़ा सा आप लोग का अगर वीडियो बन गया तो थोड़ा सा स्किप कर सकते हैं इस वीडियो को, नहीं तो आप देखिए मैं भी सर्च करके बनाने जा रहा हूँ, ठीक। तो कोई भी नया चीज़ आता है आपको बस गूगल करना है, याद कुछ नहीं करना, गूगल करना है, ठीक। तो how to make bullet points in H T M L, automatic आ गया रिजल्ट। सब कुछ गूगल पे अवेलेबल है, बस तुम्हें केवल सर्च करना है। तो मैंने सर्च किया, आ गया Bullet Points कैसे क्रिएट करना है, तो कुछ लिख के html लिस्ट का यूज़ करना है हमें। तो ये आ गया, देखो एग्जाम्पल, इसको हम लोग ओपन करेंगे अगर, देखो ये ओपन करेंगे अगर तो ये आ गया। हम लोग को कुछ ऐसा कोड लिखना है, यू एल एल आई, ठीक। तो एक बार समझ लेते हैं क्या है। इसको बोलते हैं अनऑर्डर्ड लिस्ट, ठीक, अनऑर्डर्ड लिस्ट वाला टैग। तो इसका जब यूज़ करते हैं तो हम लोग उसके अंदर फिर एल I L I लिखते हैं, ठीक। तो एल आई जो भी लिखेंगे वो ऐसे बन के आ जाएगा, पॉइंट Bullet Points में बन के आ जाएगा, ठीक। तो इसको कॉपी कर लेते हैं और अपने कोड में चल के यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं इमेज के नीचे। मैंने पेस्ट कर दिया। अब देखो थोड़ा सा स्पेसिंग ये इधर एकदम साइड में चला गया है। अब इसको मुझे अगर फॉर्मेट करना है, control alt shift alt F, नहीं कंट्रोल अल्ट एफ नहीं, शिफ्ट अल्ट एफ दबाऊंगा, ऑटोमेटिक ये अलाइनमेंट इसका फिक्स हो जाएगा। अलाइनमेंट को इंडेंटेशन बोलते हैं coding के लैंग्वेज में, तो इसका इंडेंटेशन फिक्स हो गया, ठीक। तो ये हो गया, देखो आके हम लोग का ये बन गया है, ठीक, लिस्ट बन गई है सारी। तो हम लोग को बस इसमें ये कंटेंट डालना है। तो चलो ये कंटेंट हमारे कंटेंट डॉट टी एक्स टी में मिल जाएगा। HTML वाली पूरी लाइन कॉपी कर लेनी है। तो VS Code में शॉर्टकट होता है, अगर पूरी लाइन कॉपी करनी है तो उस लाइन पे ले जाके कंट्रोल सी दबा दो, पूरी लाइन कॉपी हो जाती है, कुछ सेलेक्ट भी नहीं करना, कहीं भी रख के पूरा कंट्रोल सी दबाओगे पूरी लाइन कॉपी हो जाएगी। तो हम लोग को इस लाइन में कॉपी की जगह पे ये पूरा पेस्ट कर देना है। देखो पूरी लाइन कॉपी हो गई, मैंने बस वहाँ पे कर्सर रख के कंट्रोल सी दबाया तो पूरी लाइन कॉपी हो जाती है ऐसे करके। तो ये देखो इतना हो गया। ये टी और मिल्क हटा देते हैं एक बार के लिए, टी हटा, हटा दो, मिल्क हटा दो यहाँ से, तो ये इतना बन गया। अब इसमें बोल्ड करना तो आपको आ ही गया है, ठीक, बोल्ड टैग यूज़ करना है। तो मैं फटाक से इसको बोल्ड बना देता हूँ, सर्च करना नहीं है कुछ, ये बोल्ड बन गया हमारा ये। और इसको अब इटैलिक बनाना है। अगर यहाँ पे डिज़ाइन पे आके देखेंगे तो हमारा ये जो टेक्स्ट है इटैलिक है, तो इटैलिक यानी कि थोड़ा सा तिरछा है। तो अगर आपको इटैलिक वर्ड भी नहीं पता तो आप तिरछा लिख दीजिए, ठीक, how to make. अब तिरछा की इंग्लिश लिखनी पड़ेगी, गूगल को तो पता नहीं समझ आया कि नहीं, चलो लिख के देखते हैं। How to make text तिरछा, T I R C H A, तिरछा in H T M L, H T M L text formatting, पता नहीं कुछ समझ नहीं आया होगा उसको। ये लो आ गया तिरछा टेक्स्ट। <laughs> अगर आपको स्लैंट नहीं पता है, स्लैंटेड, इसको तिरछा को इंग्लिश में स्लैंट बोलते हैं, तो आप तिरछा लिख के सर्च कर लो, जो भी आपके मन में आए सर्च कर लो, कुछ नहीं सर्च करने से अच्छा है सर्च कर लो। लो तिरछा टेक्स्ट आ गया हमारा, क्या है, this is italic text. तो यहाँ पे दिस इज italic, देखो ये आ गया। हम लोग को यूज़ करना है i tag. ये देखो this is bold, देखो ये बोल्ड है, this is italic, तो इटैलिक आ गया, ठीक। फिर ये सुपर है, सब है, इसको आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, इंटरेस्टिंग चीज़ है। जैसे हम लोग को किसी का स्क्वायर लगाना है ऊपर तो ऐसे लगा सकते हैं, ठीक। अभी चलो ये भी अभी यूज़ करके देख ही लेंगे अगर कर रहे हैं तो, हालांकि हमारे डिज़ाइन में ऐसा कुछ है नहीं, ठीक। तो इटैलिक बनाने के लिए हम लोग को i tag यूज़ करना है। तो i tag सिंपल है, आई लिख दो ऐसे, एंटर मार दो, ये कर दो, हो गया। अब किधर है, ये है हमारा इटैलिक बन गया। तो बस गूगल करना सीखना है तुम्हें, webdevelopment अपने आप आ जाएगा। तुम्हें कोई भी डिज़ाइन मिले, तुम जो भी नया चीज़ तुम इनकाउंटर करो बस गूगल करो, ठीक। तो ये वाला चीज़ अब नेक्स्ट बनाना है, ठीक। तो नेक्स्ट वाले, नेक्स्ट में ये बनाना है। तो इसको ये ऊपर वाले की तरह एग्जैक्टली सेम है, तो इसको मैं फास्ट फॉरवर्ड करके बना देता हूँ फटाक से।
ये सी एस एस इटैलिक है तो इसको इटैलिक कर देते हैं। इटैलिक के लिए i tag, तिरछा टैग, इसका नाम है तिरछा टैग, italic i tag नाम है इसका, ठीक। तो ये हमारा हो गया तिरछा सी एस एस, ये बन गया। अब आगे इसमें कुछ है एक्स्ट्रा, कुछ एक्स्ट्रा नहीं है, बस आगे एक इमेज है। तो हमारी इमेज इस नेक्स्ट वाले Bullet Points से पहले है, यानी कि इसी लिस्ट में है, इसी एल आई के अंदर है, ठीक। तो एल आई क्या करता है, एक एक यू एल के अंदर एक एक लिस्ट टाइप में बनाता जाता है, वो Bullet Points बनाता है। तो हम लोग को यहीं पे वो लिखना है, इमेज अपना डालना है। तो हम लोग इमेज डाल देते हैं अपना, सी एस एस वाली इमेज है ये, ये अगर सी एस एस खोलेंगे तो ये वाली इमेज है, तो ये डाल देते हैं slash images slash C S S, ठीक, डॉट पी एन जी, और फिर यहाँ पे डाल दो C S S road map, R O A D road map, small कर दो, कोई मैटर नहीं करता स्मॉल कैपिटल, लेकिन स्मॉल ही कर दो, ठीक। तो ये मैंने बना दिया, ये, ये वाली इमेज मैंने यहाँ पे लगा दी, ठीक। तो अब यही प्रॉब्लम सेम, ये इतना लंबा सा आ रहा है, मुझे इतना लंबा चाहिए नहीं, मुझे छोटा चाहिए। तो सीधा यहाँ पे आओ, इतना कॉपी करो और यहाँ पे इमेज में आके पेस्ट कर दो, इधर ये पेस्ट कर दिया, और शिफ्ट अल्ट दबाओ, शिफ्ट अल्ट एफ दबाओ, फॉर्मेट हो जाएगा ये, ठीक। तो ये हमारी इमेज आ गई इधर ये। तो अगर आप लोग नोटिस करेंगे तो यहाँ पे डिज़ाइन में हमारे तो काफ़ी गैप है, देखो इधर काफ़ी गैप है और इधर भी गैप है इमेज के ऊपर, और हर एक के ऊपर गैप है। हमारा काफ़ी सट के आ रहा है। तो गैप के लिए क्या करना है, तो गैप के लिए जैसे मुझे इस एल आई के अंदर, इस एल आई और इस एल आई के बीच में मुझे वो चाहिए गैप। तो गैप के लिए हम लोग यूज़ कर सकते हैं br tag, इसको लाइन ब्रेक टैग बोलते हैं या br tag, कुछ भी बोल दो। B R tag element represents a line break, यहाँ पे लिखा है, ठीक, हवर करके देख सकते हैं। तो हम लोग के इसमें गैप हो गया, ठीक। तो br tag use करके हम लोग गैप दे सकते हैं अगर हमें गैप चाहिए तो। तो यहाँ गैप हो गया, और इसके बीच में भी अगर थोड़ा सा गैप चाहिए, क्योंकि डिज़ाइन में है थोड़ा सा गैप है, तो इस इमेज के ऊपर, मतलब इसके एंड में थोड़ा सा तुम br tag दे सकते हो, ठीक। br tag दोगे, हुआ कि नहीं, हम्म, एक और दे देते हैं, ठीक, तो थोड़ा सा विजिबल होगा। आ, अगर एक ही देते हैं तो इतना कुछ भी नहीं देते हैं तो हाँ कुछ भी नहीं देते हैं तो उधर चढ़ जा रहा है ऊपर, ठीक। तो हम लोग एक, एक br tag दे देंगे तो इतना स्पेस हो जाएगा, और मुझे लगता है थोड़ा सा और स्पेस स्पेस है तो दो बार br tag दे देते हैं, ठीक। अभी मैंने Duplicate कैसे किया इसको, मेरा कर्सर इधर है, shift alt down arrow, duplicate हो गया, पूरी लाइन Duplicate हो जाएगी। तो VS Code की अगर शॉर्टकट पता है आपको तो थोड़ा सा फास्ट हो जाती है coding, याद करने की ज़रूरत नहीं है। मैं जैसे जैसे coding कोड करता जाऊंगा, जहाँ जहाँ भी मैं शॉर्टकट्स यूज़ करूँगा मैं उसको बोलता जाऊंगा ताकि आप लोग को याद ना करना पड़े। कुछ भी याद करने की अगर कोशिश करोगे तो याद तो होता नहीं है एक बार में, और याद नहीं होगा तो ओवरवेलम हो जाओगे। ओवरवेलम मतलब, मतलब एकदम से वो हो जाएगा, तुम्हें लगेगा कि तुम्हें क्यों याद नहीं हो रहा है, सब लोग को कैसे याद हो जा रहा है, जिससे कि मुझे कैसे याद है। तो क्योंकि मैं दो साल से यही कर रहा हूँ, मैं बार बार यूज़ कर रहा हूँ, इसीलिए मुझे याद हो गया है, ठीक। तो मैं धीरे धीरे मतलब अपने आप धीरे धीरे यूज़ करोगे, अपने आप याद हो जाएगा। भूल जाओ, वीडियो आके देख लो, ठीक। तो ऐसे ही कुछ भी याद करने के लिए फोर्स नहीं करना है अपने माइंड को। तो ये मेरे उसमें स्पेस हो गया इतना, ठीक। तो ये चीज़ हो गया यहाँ तक। अब उसके अंदर ही देखो, इस पॉइंट पे जाने से पहले ही मुझे एक और कुछ आ, कुछ भी एक लिस्ट, Numbered list है मेरे पास। अभी तक क्या थी, बिना नंबर के Bullet Points थे, ठीक। तो Numbered list है, तो ये तुम भी खुद आ, तुम एक बार ट्राई करो खुद से गूगल करने का कि Numbered list कैसे क्रिएट करते हैं, और उसको तुम करो, इतना कर लो, वीडियो पॉज करके फिर उसके बाद मैं कंटिन्यू करता हूँ, ठीक। वीडियो पॉज किया, ठीक है। चलो मैं सर्च करके दिखाता हूँ कैसे Numbered list क्रिएट करते हैं, ठीक। तो how to create N U M B E R E D list in H T M L, numbered list कैसे क्रिएट करते हैं। तो ये देखो हम लोग उधर ही आ गए हैं, ये एकदम ऐसा है, यू एल के यहाँ पे ओ एल है, बस वो अनऑर्डर्ड लिस्ट था, ये ऑर्डर्ड लिस्ट है, बस इतना ही डिफरेंस है। एक तो इसको आके कॉपी कर लेते हैं हम लोग, और फिर ये हम लोग इमेज के बाद पेस्ट कर देंगे इसी के अंदर, क्योंकि हम लोग को इधर ही चाहिए, इमेज के जस्ट बाद चाहिए। तो इमेज के जस्ट बाद यहाँ पे पेस्ट कर दिया मैंने। तो अब अगर हम लोग आके देखेंगे इसमें, ये इसको क्लोज कर देते हैं, ठीक। तो यहाँ पे आके देखेंगे तो वन टू थ्री करके आ गया है। हमारे भी जो डिज़ाइन था उसमें भी वन टू थ्री करके है, बस कंटेंट चेंज कर देना है, ठीक। तो मैं कंटेंट चेंज करता हूँ फटाफट, ठीक। वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर सकते हो तुम, यहाँ पे प्योर सी एस एस हो जाएगा।
तो ये मैंने पॉइंट्स क्रिएट कर लिए, ठीक। तो one two three four, one two three four. तो अब देखो इसमें फिर से अगेन वही प्रॉब्लम है स्पेस की। तो एक तो हम लोगों ने सीखा है बी आर टैग दे के स्पेस कर सकते हैं, बी आर टैग दे देते हैं सबके बीच में, ठीक। बी आर, चलो इधर भी दे दो बी आर, ठीक। देखो स्पेस हो गया बी आर दे के। लेकिन अगर हम लोग चाहें तो हम लोग पैराग्राफ टैग अगर यूज़ करेंगे तो भी स्पेस हो जाएगा। देखो जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पे पैराग्राफ टैग यूज़ किया था तो इस लाइन के बीच में स्पेस है, क्योंकि पैराग्राफ टैग जो होता है ना उसमें बाय डिफ़ॉल्ट थोड़ा सा मार्जिन होता है। मार्जिन पैडिंग ये सब क्या होता है हम लोग जब सी एस एस सीखेंगे तो अच्छे से सीखेंगे। लेकिन अगर हम लोग यहाँ पे हवर करें आके, जो पैराग्राफ टैग है इस पर करेंगे हवर, तो थोड़ा सा हम लोग को ये आ, येलो कलर का, लाइट येलो कलर का हम लोग को कुछ दिखेगा, तो वो मार्जिन होता है। अगर यहाँ पे नीचे एक बॉक्स की तरह होता है, उधर आके देखेंगे तो देखो ये मार्जिन यहाँ पे लिखा है सोलह पिक्सल ऊपर सोलह पिक्सल नीचे। तो पी टैग जो होता है यानी कि पैराग्राफ टैग, उसमें अपने आप स्टार्टिंग से ही मार्जिन लिख करके आता है, ठीक। अगर हम लोग वही चीज़ इस पे देखें एल आई पे, तो एल आई पे मार्जिन कुछ नहीं है, एम टी एम टी, तो इसीलिए इनके बीच में गैप नहीं होता है और इसके ऊपर नीचे ऑटोमेटिक गैप आ जाता है, ठीक। तो हम लोग इससे अच्छा पी टैग यूज़ कर लेते हैं इसके अंदर, ठीक। एल आई तो यूज़ करेंगे ही क्योंकि हम लोग को ये नंबर चाहिए। इसके अंदर हम लोग अगर पी टैग डाल देंगे तो ऑटोमेटिक स्पेस क्रिएट हो जाएगा। ये देखो इसके बीच में क्रिएट हो गया स्पेस। इस पर अगर हवर करेंगे तो ये देखो पी और इसके ऊपर नीचे मार्जिन, ये है मार्जिन, ये बाय डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र से होके आता है, ठीक। तो इन सबको हम लोग पी टैग में डाल देते हैं इतना कंटेंट, क्योंकि मुझे इसके ऊपर नीचे थोड़ा थोड़ा मार्जिन चाहिए। पी टैग, तो ये मार्जिन हो गया हम लोग के इसमें लिस्ट में, ठीक। तो इधर हमने बी आर टैग यूज़ करके मार्जिन किया, इधर हम लोगों ने पी टैग यूज़ करके मार्जिन किया, क्योंकि पी टैग में बाय डिफ़ॉल्ट मार्जिन प्रोवाइड होता है। तो अच्छा, ये जो वन टू थ्री है ये अपने आप इसके इसके कारण आ रहा है, ओ एल टैग के कारण। इस ओ एल को अगर हम लोग कुछ और बना दें, मान लो पी बना देते हैं, तो नहीं आएगा इधर, ठीक। तो नंबर्स नहीं आ रहे हैं, तो ये वन टू थ्री मतलब तो वन टू थ्री गायब हो गया। तो यहाँ पे हम लोग को ओ एल यूज़ करना है, ठीक है। तो इधर ओ एल जब यूज़ करते हैं तो उस सभी को नंबर्स प्रोवाइड कर देता है। और इसका फ़ायदा ये होता है कि अगर हम लोग इसका ऑर्डर भी चेंज कर दें, जैसे ये मैं टेलविंड को सबसे ऊपर लेके जाता हूँ, तो ये देखो ये ऑटोमेटिक इसकी नंबरिंग उसके आगे वन ही है, ठीक। तो हम लोग खुद से वन टू थ्री नहीं लिखते हैं, अगर खुद से वन टू थ्री लिखेंगे तो उसमें क्या प्रॉब्लम होगी, अगर कंटेंट को ऊपर नीचे कर रहे हैं, लाइन नंबर थ्री को लाइन नंबर वन पे ले आएंगे, लाइन नंबर टेन को वन पे ले आएंगे, तो सबका ऑर्डर चेंज हो जाएगा। मतलब जो वन है वो टू बन जाएगा, टू है वो थ्री बन जाएगा, थ्री है फोर बन जाएगा, सबका चेंज करना पड़ेगा मैनुअली, तो बहुत ज़्यादा काम हो जाएगा। इस केस में ये ऑटोमेटिक कर दे रहा है, मुझे बस केवल अपने कंटेंट को ऊपर नीचे करना है, ऑटोमेटिक वो नंबरिंग अपने आप आप ही सेट रहती है, ठीक। तो ये हो गया O L tag, O L यानी ऑर्डर्ड लिस्ट। तो अगर अभी तो ये वन टू थ्री है, ठीक, आ, अगर यहाँ पे नीचे जाएंगे तो यहाँ पे यहाँ पे भी वन टू थ्री ही है, ठीक, लेकिन हम लोग चाहें तो इस पे एक प्रॉपर्टी होती है, ठीक, टाइप। अगर यहाँ पे हम लोग प्रॉपर्टी करें टाइप, तो टाइप में अगर हम लोग ए बता दें इसको तो ये हो जाएगा ए बी सी डी, ये देखो ए बी सी डी बन गया, ठीक। और अगर हम लोग इसको स्मॉल ए दे दें तो small A A B C D हो गया। यहाँ पे अगर कंट्रोल स्पेस दबाएंगे तो ये सजेशन दिखाता है, ठीक है, सारे सजेशन दिखाता है। तो ये तुम्हें आ, याद करने की ज़रूरत नहीं है, कभी भी तुम आ, तुम्हें अगर ज़रूरत हो तो तुम ये वीडियो देख लो या तो गूगल पे सर्च करो। जैसे कि मान लो तुम्हें टाइप प्रॉपर्टी नहीं पता है, ठीक, टाइप प्रॉपर्टी नहीं पता है, मान लो अभी तुमने इस वीडियो में देखा, लेकिन जब तुम यूज़ करने गए एक दो महीने बाद तो तुम भूल गए, तुम्हें बस इतना याद है कि तुम हाँ इसको चेंज करके ए बी सी डी कर सकते हो, ठीक। तो तुम्हें ये सर्च करना है, how to how to make how to make numbered list as A B C D, A B C D, ऐसे कुछ भी थोड़ा सा तुम्हें करना है। अच्छा, तुम्हें इन HTML लिख दो, इन HTML नहीं तो किसी और का भी रिजल्ट दिखाएगा, तो तुम इन HTML कर दिए, फिर यहाँ पे ये ट्यूटोरियल्स पॉइंट का आ गया आंसर, फिर यहाँ पे तुम्हें type is equal to A दिख जाएगा, ठीक। तो ट्यूटोरियल पॉइंट्स की जगह पे अगर डब्ल्यू थ्री स्कूल्स का आता है तो वो ज़्यादा सही है। यहाँ पे आके थोड़ा सा पढ़ोगे तो तुम्हें ऑटोमेटिक यहाँ पे दिख जाएगा type A, type one, type A B C D जो भी है, टाइप ए रोमन में भी हम लोग दे सकते हैं। तो तुम्हें याद नहीं करना, तुम्हें बस केवल गूगल करना है, तुम्हें एक ही चीज़ याद करना है कि तुम्हें गूगल करना है बस। टाइप इज इक्वल टू, अगर मैं स्मॉल आई दे देता हूँ तो आई हो जाएगा ये, ये देखो। और इसमें एक और वैल्यू होती है स्टार्ट, एक और एट्रीब्यूट होता है स्टार्ट। अगर मैं स्टार्ट कर दूं फाइव तो ये फाइव से स्टार्ट होगा। देखो फाइव सिक्स सेवन इधर से स्टार्ट हो रहा है। और अगर मैं इसको ए कर देता हूँ तो ये ई से स्टार्ट होता है, क्योंकि ई फाइव नंबर वाला अल्फ़ाबेट है, ठीक। तो हम लोग को ऐसा कुछ नहीं देना है, इसको हम लोग डिफ़ॉल्ट ही रखते हैं, ठीक, वन टू थ्री समझने के लिए हम लोगों ने कर दिया। नीचे वाले को हम लोग ए बी सी डी बना देंगे। डिज़ाइन में तो है वन टू थ्री, लेकिन हम लोग ए बी सी डी बना देंगे। हालांकि जब तुम्हें डिज़ाइन मिलता है तो तुम्हें खुद से कुछ नहीं चेंज करना होता है, लेकिन ये क्योंकि हम लोग की वेबसाइट है तो हम लोग कर सकते हैं, ठीक। अब फिर नेक्स्ट है ये जावास्क्रिप्ट। इसको मैं फास्ट फॉरवर्ड करके कर देता हूँ, आप लोग भी खुद ही कर लेना क्योंकि इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, सेम है। और ये इमेज भी लगा लेना, ठीक। फिर यहाँ पे आ जाएंगे। तो अब क्या करना है, नीचे ये लगा देना है। तो ये सेम है एग्जैक्टली। तो ये भी वीडियो पॉज कर लो और खुद कर लो, मैं भी ये फास्ट फॉरवर्ड करके कर देता हूँ जल्दी से। तो तो हमारी साइट लगभग बन चुकी है, लगभग 99% बन चुकी है, बस एक लाइन नीचे वाली बची है, ठीक। तो अभी मैंने क्या किया, फास्ट फॉरवर्ड करके ये सारा कंटेंट मैंने डाल दिया है और इसमें मैं कर दूंगा टाइप ए बी सी डी, ठीक। तो यहाँ पे type is equal to A कर देते हैं ताकि ए बी सी डी हो जाए। बस एक थोड़ा सा डिफरेंस रहे इसके लिए मैंने कर दिया, ताकि अब अगर अगर आप ताकि अगर आप कभी फ्यूचर में भूल जाओ तो इस अपने कोड को रेफ़र कर लोगे तो ही मिल जाएगा, ठीक। तो अगर कोई भी चीज़ तुम भूल जाते हो तो अपने पुराने कोड को जाके देखना होता है तुम्हें और गूगल पे सर्च करना होता है, बस इतना सा काम करना होता है, ठीक। और तुम हमेशा भूलोगे, ऐसा नहीं है कि तुम ना भूलो, तुमने आज सीखा कल भूल जाओगे, बस इतना ही टाइम लगता है। और वो याद कब होता है, जब बार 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 यूज़ करोगे कई महीनों तक, तो ऑटोमेटिक याद हो, याद हो जाता है कोई भी चीज़।
ठीक, तो अब हमें बस केवल ये वाली लाइन ऐड करनी है, ऑल कॉपीराइट्स रिजर्व्ड। ठीक, तो हम लोग का ये पूरा हो गया यूएल। ठीक, यहाँ पे पी टैग के अंदर लिख देते हैं पूरा ये कंटेंट, इधर से उठा लेते हैं ऑल कॉपीराइट्स रिजर्व्ड। तो ये लाइन मैंने क्यों लिखी है, एक तो हम लोग ऐसे पूरा कंटेंट कॉपी करके इधर दिखा सकते हैं। अच्छा, ये सेंटर में नहीं आ रहा है तो सेंटर में करने के लिए थोड़ा सा सीएसएस मुझे लिखना पड़ेगा यहाँ पे। तो हम भी यहाँ पे लिख दो टेक्स्ट अलाइन सेंटर, अपने आप हो जाएगा। तुम्हें याद कुछ नहीं करना, बस लिख दो कहाँ है कैसे है, सब सीएसएस में हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे कैसे करते हैं। ठीक, तो ये देखो ये कॉपीराइट का सिंबल है। ठीक, तो एक तो ये कॉपी करके सीधा यहाँ पे डाल दो, लेकिन एक दूसरा तरीका होता है, हम लोग अगर चाहें तो HTML entities का यूज़ कर सकते हैं। तो HTML entities क्या होती हैं अभी देखते हैं। ठीक, तो उसके लिए ये एम परसेंट का सिंबल लगाना है, ठीक, ये एंड का सिंबल लगाना है और फिर लिखना है कॉपी, सी ओ पी वाई, और फिर ये सेमी कॉलन लगा दोगे तो देखो ये कॉपीराइट का सिंबल बन जाएगा। मैंने लिखा था कुछ और, मैंने लिखा था इतना और बन गया ये इधर आके ये ऐसा। ठीक, तो ये होता है HTML entity, इसको हम लोग बोलते हैं HTML entity. तो आ, अभी HTML entity की बात कर ही रहे हैं तो एक चीज़ और दिखा देते हैं। यहाँ पे जैसे तुम्हें लिखना है मल्टीप्लिकेशन का सिंबल लगाना है, ठीक, जैसे टू मल्टीप्लाई, अब मल्टीप्लाई का सिंबल क्या लगाओगे, नॉर्मली coding में तो ऐसे ही लिखते हैं, to multiply four is equal to कितना होता है, आठ होता है। ठीक, तो ऐसे लिखेंगे, लेकिन मुझे स्टार वाला सिंबल नहीं लगाना, मुझे मल्टीप्लाई का सिंबल लगाना है। तो अब उसके क्लोज या तो एक्स होता है, लेकिन अभी एक्स एक्स की तरह दिख रहा है, तो उसके लिए होता है times, T I M E S, times. ठीक, टाइम्स वाला एंटिटी कोड ये कर देंगे तो परफेक्ट मल्टीप्लाई का सिंबल या क्रॉस का सिंबल बन के आ जाता है। ठीक, तो ये हो गया टाइम्स। ठीक, अगर तुम्हें और भी HTML entities के बारे में जानना है तो तुम बस यहाँ पे सर्च करो H T M L E N T I T I E S. ठीक, तो यहाँ पे तुम्हें डब्ल्यू थ्री स्कूल्स पे मिल जाएंगी ढेर सारी एंटिटीज़ जो कि तुम यूज़ कर सकते हो। ठीक, अगर तुम्हें ग्रेटर देन का सिंबल लगाना है तो इसको लिख लो। यहाँ पे अगर मैं डालूँ आठ के बाद आके तो कहाँ गया, ये नहीं है, इसको बाहर निकाल लेते हैं। ये देखो ग्रेटर देन का सिंबल लग गया। अब ग्रेटर देन का सिंबल तो उसमें भी होता है हमारे कीबोर्ड में, उससे लिख सकते हैं। तो कुछ दूसरा देखते हैं यहाँ पे जो कि यूज़फुल है, जैसे कि ये देखो डॉलर का सिंबल है इधर कहीं, डॉलर का नहीं है, ये रजिस्टर्ड मार्क है, इसको यूज़ करके लिख सकते हैं हम लोग। अच्छा डॉलर का सिंबल तो कीबोर्ड पे भी होता है, सिंपली उसको हम लोग लिख सकते हैं। आ, सीधा इधर ये रजिस्टर्ड वाला मार्क आ जाएगा, ये आर आ गया। और भी कुछ तो, तो यहाँ पे आप थोड़ा सा इस पे आके खुद ही जो भी यूज़फुल है उसको देख सकते हैं। यहाँ पे जो पहला है ना वो एन बी एस पी है, तो इसको भी देख लेते हैं। तो एन बी एस पी क्या होता है, ये होता है नॉन ब्रेकिंग स्पेस, इसका फुल फॉर्म होता है। तो ये क्या करता है, ये ऐसा स्पेस डालता है, आ, समझ लो ये स्पेस ही होता है, लेकिन इसमें टेक्स्ट नए लाइन पे नहीं जाता है। जैसे कि अभी मैं दिखाऊं, आ, क्या एग्जांपल दे सकते हैं इसका, आ, चलो आ, मैं दिखा देता हूँ। जैसे हमारा ये फ्रंट एंड डेवलपमेंट है, ठीक। तो अगर इसको मैं इतने छोटे डिवाइस में लेके जाऊँगा तो ये न्यू लाइन में आ गया, तो ये हो गया ब्रेकिंग स्पेस। नॉर्मली ये क्या है, ब्रेकिंग स्पेस। अगर मैं यहाँ से स्पेस हटा दूँ, ठीक, यहाँ से स्पेस हटा देते हैं तो अब कोई स्पेस नहीं है, तो ये ब्रेक नहीं होगा। तो ब्रेक नहीं होगा तो क्या होगा, देखो यहाँ पे ये हमारा वो आने लगा स्क्रॉल बार, यानी कि इसकी मिनिमम विड्थ इतनी है, कितनी यहाँ तक है, ठीक, उससे कम नहीं हो सकती उसकी विड्थ। अगर उससे कम करोगे तो तुम्हारा स्क्रॉल बार आएगा और वो फिर उतना स्क्रॉल करके तुम्हें दिखाएगा। तो जब हम लोग नॉर्मली स्पेस डालते हैं तो ऑटोमेटिक वो न्यू लाइन में ब्रेक हो जाता है, यानी कि न्यू लाइन में आ जाता है। लेकिन हम लोग चाहें तो N B S P use कर सकते हैं। तो एन बी एस पी अगर यूज़ करेंगे तो ये होता है स्पेस जो कि नॉन ब्रेकिंग होता है। तो यहाँ पे देखो स्पेस आ गया है, मैंने यहाँ पे एन बी एस पी डाल दिया और वो स्पेस यहाँ पे लिख के आ गया है, मतलब बन के आ रहा है। लेकिन अगर मैं इसको छोटा करूँगा तो ये ब्रेक नहीं होगा। देखो इधर से ही न्यू लाइन में नहीं गया, इधर से ही ये देखो स्क्रॉल शुरू हो गया, तो अब इसकी मिनिमम विड्थ इतनी है, तो ये होता है नॉन ब्रेकिंग स्पेस। किसी किसी केस में हम लोग को इसकी ज़रूरत पड़ती है नॉन ब्रेकिंग स्पेस की, तो जब भी ज़रूरत पड़ेगी तो हम लोग यूज़ करेंगे, अभी तो ज़रूरत नहीं है तो अभी के लिए इसको इग्नोर करो, ठीक। तो ये हो गई H T M L entities. H T M L entities का यूज़ करके कैसे हम लोग टाइम्स यानी कि क्रॉस यानी कि मल्टीप्लाई का सिंबल दिखा सकते हैं, कैसे एट कॉपीराइट का सिंबल दिखा सकते हैं, तो और भी जो भी H T M L entities हैं यहाँ पे आके पढ़ सकते हैं, ठीक। तो अब हम लोग इस लाइन को हटा देते हैं और हमारी साइट बन के रेडी है हंड्रेड परसेंट। देखो चलो मैच करते हैं, हमारा डिज़ाइन जो था कहाँ गया, ये डेस्कटॉप डिज़ाइन है। अगर मैं इसको जूम इन कर लूँ तो इसको अगर मैं जूम इन करूँ इतना, और फिर ये अपनी वेबसाइट को देखते हैं, ठीक। तो ये देखो हमारा था डिज़ाइन, ये हमारा डिज़ाइन है, ठीक, और ये हमारी वेबसाइट है। देखो एकदम ऐसे बन गई है। तो एज अ डिज़ाइनर तुम्हारा यही काम होता है, एक तुम्हें डिज़ाइन मिलेगा यानी कि एक इमेज मिलेगी जिसमें सब कुछ बना होगा कि कैसे तुम्हारी वेबसाइट दिखनी चाहिए, ठीक, और तुम्हें उसके हिसाब से बनाना है। तो हम लोगों ने डेस्कटॉप के लिए तो बना लिया है, मोबाइल के लिए क्या करेंगे, कुछ नहीं करना, क्योंकि हम लोगों ने केवल HTML यूज़ किया है, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट रिस्पॉन्सिव होता है। देखो ये छोटा किया मैंने, लगभग ये टैबलेट की विड्थ वाली स्क्रीन है, ये लगभग टैबलेट की विड्थ वाली स्क्रीन है, ये 800 के करीब टैबलेट होता है, तो ये लगभग टैबलेट वाली स्क्रीन है, तो टैबलेट में एकदम अच्छे से दिख रहा है हम लोग को, ठीक। आ, ये अगर मैं टैबलेट वाली डिज़ाइन खोलूँ, कहाँ गई मेरी डिज़ाइन, ये है, टैबलेट में कुछ ऐसा दिखेगा, ठीक। तो टैबलेट में भी अच्छा दिख रहा है। तो हम लोग यहाँ से खोलते हैं एक्चुअल, ये देखो iPad Air, Air iPad, iPad Air, तो ये है हमारा टैबलेट, ठीक। देखो टैबलेट में ऐसा दिख रहा है, इसको मैं जूम इन कर लूँ अगर हंड्रेड परसेंट, तो ये देखो टैबलेट में ऐसा कुछ दिख रहा है, ठीक। क्योंकि मैंने जूम इन कर लिया तो नीचे क्रॉप हो गया है, इसीलिए नहीं दिख रहा है। थोड़ा सा मैं फुल स्क्रीन करूँगा तो थोड़ा सा आएगा, इसको फिट टू स्क्रीन कर देते हैं, हाँ। तो ये देखो टैबलेट में मेरा ऐसा दिख रहा है वेबसाइट जो हम लोगों ने बनाई है, ठीक। और यह है डिज़ाइन, तुम कंपेयर कर लेना, ठीक। और ये एक मोबाइल में खोल लेते हैं आईफोन एक्स आर, देखो ये मोबाइल में भी तो हम लोगों ने एक बार बनाया और हर एक स्क्रीन में दिख रही है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि हम लोगों ने केवल HTML यूज़ किया है, ठीक। और HTML by default responsive होता है, मतलब हम लोगों ने किसी की विड्थ नहीं सेट करी है, ठीक। हम लोगों ने बस केवल इमेज की विड्थ सेट करी है, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट इमेजेस में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है कि वो उतना उसकी विड्थ होती है जितना उसकी एक्चुअल रेजोल्यूशन होता है इमेज का, ठीक। तो बस इमेज को हम लोगों ने हंड्रेड परसेंट विड्थ दे दी है, ठीक। और फिर उसकी मैक्सिमम विड्थ दे दी है सिक्स हंड्रेड ताकि उससे ज़्यादा ना हो। फिर अगर उससे छोटा हमारा डिवाइस का विड्थ हो रहा है जैसे 500, तो फिर वो हंड्रेड परसेंट विड्थ कवर कर रही है इमेज, ठीक। तो हम लोगों ने कोई फिक्स्ड विड्थ नहीं दी है, हम लोगों ने हंड्रेड परसेंट विड्थ दी है और इसकी तो विड्थ ऑटोमेटिक ये हंड्रेड परसेंट होती है, ठीक। तो ये ऑटोमेटिक कवर कर रहा है, हम लोग चाहे जिस डिवाइस में खोलेंगे हम लोग का अच्छा ही दिखेगा डिज़ाइन, ठीक। ये देख लो, तो ये हो गई हमारी साइट। अब हम लोग अगर चाहें तो इसको डिप्लॉय कर सकते हैं नेटलीफाई पे और हम लोग इसको रख सकते हैं ताकि हम लोग जब webdevelopment सीखेंगे तो हम लोग ये देखेंगे हम लोगों ने क्या क्या सीखा। अभी हम लोग HTML सीख रहे हैं, ठीक। फिर HTML कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद सी एस एस पे पहुंचेंगे। सी एस एस के अंदर हम लोग को इतनी चीज़ें सीखनी है, लेकिन सब कुछ नहीं सीखेंगे इसमें से, क्योंकि मेन चीज़ है ये प्योर प्योर लाइब्रेरी सी एस एस, ठीक, प्योर सी एस एस। और जावास्क्रिप्ट में भी मेन यही चीज़ है, तो मेन हम लोग यही चीज़ सीखेंगे, ठीक। ये सब सेकेंडरी चीज़ें हैं, ये सब कभी भी सीख सकते हैं हम लोग, इसमें भी ये सब कभी भी सीख सकते हैं बाद में। मेन चीज़ ये है, कोर टेक्नोलॉजी यही है जो कि ब्राउज़र अंडरस्टैंड करता है। वनीला जेएस, वनीला का मतलब होता है प्योर, समझ लो, ठीक। तो जैसे प्योर सी एस एस लिखा है ना, प्योर जेएस लिखा है, वनीला का मतलब सिंपल जेएस, सिंपल। तो हम लोग ये सीखेंगे। तो चलो इसको नेटलीफाई पे डिप्लॉय कर लेते हैं। आप लोगों को पता होगा, पता ही होगा। मैं इसको फटाक से नेटलीफाई पे डिप्लॉय कर देता हूँ।
तो आप लोग भी इस project को नेटलीफाई पे डिप्लॉय करिए और फिर उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दीजिए। मैं भी देखना चाहता हूँ कि आप लोगों ने क्या डेवलप किया है, मुझे देख के अच्छा लगेगा और दूसरे लोग भी देख के मोटिवेट होंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे इनलाइन वर्सेस ब्लॉक एलिमेंट्स क्या होते हैं और कौन से वो दो टैग्स हैं जो कि हर एक वेबसाइट में यूज़ होते हैं, उन दो टैग्स को भी हम लोग पढ़ेंगे और हम लोग समझेंगे कि सेमेंटिक HTML क्या होता है, क्या उसका महत्व है, क्यों हम लोग उसको यूज़ करते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे एक और नए और एक्साइटिंग एपिसोड के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।